दोस्तों, एक इंटरेस्टिंग न्यूज 5G service को लेकर है। फाइनली आज जो आईएमसी इवेंट हुआ है उसमें प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने ऑफिशियली 5G को लॉन्च कर दिया है। एंड आप में से काफी सारे लोग सोच रहे हो कि 5G service को आखिर कब तक रोल आउट किया जाएगा, तो सब कुछ अपडेट इस टेक न्यूज में मैं देने वाला हूं, तो इस टेक न्यूज को जरूर से लास्ट तक वॉच करके जाना। सबसे पहले 5G service के जो भी फायदे हैं उसको बात कर लेते हैं। एक तो 5G में आपको 4G के मुकाबले जो स्पीड मिल रही है वो 10 टाइम्स ज़्यादा फास्टर 5G में देखने को मिलने वाली है। साथ में 5G के आने से एजुकेशन एंड मेडिकल सेक्टर है उसमें भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। साथ में वर्कर्स को भी 5G के आने से काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। इसका एक प्रॉपर डेमो video भी इस आईएमसी इवेंट में दिखाया गया। इतना ही नहीं दोस्तों, 5G के आने से होलोग्राम के थ्रू भी कम्युनिकेशन किया जा सकता है। इसका भी एक प्रॉपर डेमो दिखाया गया है इस आईएमसी इवेंट में। एक स्कूल की बच्ची से प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने कम्युनिकेट भी किया है, वो भी होलोग्राम के थ्रू। एंड अब मैं बता देता हूं कि ये जितने भी सर्विस प्रोवाइडर है वो कब तक 5G को इंडिया में लाने वाले हैं। सबसे पहले मैं रिलायंस जियो की बात कर लूँ तो कंपनी का जो एनुअल जनरल मीटिंग हुआ था उसमें कंपनी ने अनाउंसमेंट भी किया था कि सबसे पहले वो चार मेजर मेट्रो सिटी में 5G service को रोल आउट करेंगे दिवाली के बाद। उनमें महाराष्ट्र, कोलकाता, दिल्ली एंड चेन्नई जैसी बड़ी शहर है। And Reliance Jio phase by phase 5G service को रोल आउट करने वाली है। साथ में जो आईएमसी इवेंट हुआ है आज, उसमें कोई भी सर्विस प्रोवाइडर ने ये नहीं बताया कि 5G service का क्या कॉस्ट होने वाला है, यानी 5G service का जो डेटा प्लान है वो किस तरह का होगा, इस पर कोई भी अपडेट अभी फाइनली बाहर नहीं आई है। साथ में कंपनी ने यह भी कंफर्म किया है कि दिसंबर 2023 तक वो ऑल ओवर इंडिया में 5G service को रोल आउट करेंगे। मैं एयरटेल की बात कर लूँ तो एयरटेल भी जो 5G service roll out का प्लान है वो सबसे पहले मेट्रो सिटी में ही लाने वाला है, जिनमें महाराष्ट्र, दिल्ली जैसे मेट्रो सिटी है। साथ में टोटल आठ सिटीज में सबसे पहले airtel 5G service को रोल आउट करेगा। साथ में कंपनी ने यह भी अनाउंसमेंट किया है कि मार्च 2024 तक वो ऑल ओवर इंडिया में 5G service को रोल आउट करने वाले हैं। वहीं पर मैं एयरटेल की 5G road map की बात कर लूँ तो एयरटेल का 5G road map थोड़ा सा अलग है जियो के मुकाबले। यह एनएसए सर्विस को प्रोवाइड कराने वाला है, यानी नॉन स्टैंड अलोन सर्विस को प्रोवाइड कराएंगे, जो कि 4G infrastructure पर ही 5G service को रोल आउट करने वाले हैं। वहीं पर मैं vodafone idea की बात कर लूँ तो vodafone idea ने ज़्यादा कुछ अपडेट 5G के ऊपर तो नहीं दिया है, लेकिन कंपनी का कहना है कि यूजर के हिसाब से वो 5G service को रोल आउट करेंगे। ओवरऑल बात किया जाए दोस्तों तो अगर आप दिल्ली, कोलकाता, महाराष्ट्र एंड चेन्नई जैसे मेट्रो सिटी में रहते हो तो सबसे पहले 5G का एक्सपीरियंस आपको देखने को मिलने वाला है। एंड बाकी फिर अदर सिटी में धीरे धीरे 5G service को रोल आउट किया जाएगा। एंड ओवरऑल मैं बात कर लूँ तो अभी किसी भी कंपनी ने 5G का जो डेटा प्लान है उसको अभी रिवील नहीं किया है कि किस प्राइस रेंज में 5G service provide किया जाएगा। तो आगे इस पर जो भी फर्दर अपडेट जैसे ही बाहर आएगी वो भी मैं टेक न्यूज में आपको बताने वाला हूँ। साथ में मैं आपको ये भी बता दूं कि यह जो आईएमसी इवेंट है वो अक्टूबर एक से लेकर अक्टूबर चार तक चलने वाला है। तो बाकी जो भी अपडेट जैसे ही बाहर निकल के आएगी वो भी टेक न्यूज में मैं रेगुलर वे में बताने वाला हूं। तो इसके लिए आप जरूर से चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। दोस्तों अगली जो न्यूज़ है वो रेडमी की तरफ से निकल के आ रही है। पिछले कुछ टेक न्यूज से लगातार मैं जो रेडमी का नोट ट्वेल्व सीरीज है उस पर काफी कुछ अपडेट आपको देता आ रहा हूं, साथ में काफी सारे लीक्स भी आपसे शेयर किए हैं। अब फाइनली एक और इंटरेस्टिंग न्यूज बाहर आई है जो Redmi Note 12 Pro, इससे पहले खबर आ रही थी कि 120 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट इसमें देखने को मिल सकता है, लेकिन अब न्यूज आ रही है कि Redmi Note 12 Pro के अंदर 210 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिलने वाला है। तो काफी इंटरेस्टिंग न्यूज है। साथ में इसे थ्री सी सर्टिफिकेशन वेबसाइट पर भी स्पॉट किया गया है। एंड जहां तक बात रही लॉन्च की तो यह चाइना में इस साल के अंत तक लॉन्च हो जाएगा एंड ग्लोबल मार्केट में नेक्स्ट ईयर जनवरी या फरवरी के मंथ में लॉन्च होते हुए दिख सकता है। तो फिलहाल लॉन्च होने में काफी टाइम है। वैसे दोस्तों आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आप लोग कौन सा स्मार्टफोन यूज करते हो एंड उसमें कितने वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट प्रोवाइड किया गया है, ये नीचे कमेंट में जरूर बताना। दोस्तों अगली जो न्यूज है वो लीनोवो की तरफ से निकल के आ रही है। फाइनली लीनोवो ने एक नया टैबलेट इंडियन मार्केट में लॉन्च कर दिया है, Lenovo tab M10 plus के नाम से। एंड यह थर्ड जनरेशन का टैबलेट है। साथ में इसमें मैं डिस्प्ले की बात कर लूं तो बड़ी डिस्प्ले देखने को मिलती है, लगभग 10.61 इंच की 2K IPS LCD display देखने को मिलती है। साथ में इसमें प्रोसेसर के तौर पर स्नैपड्रैगन 680 का प्रोसेसर दिया गया है। साथ में 20 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट है। एंड इसमें आपको बड़ी बैटरी भी देखने को मिलती है, लगभग 7700 एमएच की बैटरी। साथ में क्वाड डॉल्बी स्पीकर्स भी इसमें प्रोवाइड किए गए हैं। एंड पीछे की तरफ 8 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा सेंसर दिया गया है। तो ओवरऑल देखा जाए इसके स्पेक्स तो काफी अच्छे हैं। एंड इसका जो वाईफाई वेरिएंट है 19,000 के प्राइस रेंज में लॉन्च किया गया है। एंड जो एल टी वेरिएंट है उसे तकरीबन 21,000 के प्राइस रेंज में लॉन्च किया गया है। तो एक तरह से देखा जाए दोस्तों तो 20,000 का जो प्राइस सेगमेंट है उसमें और भी काफी सारे ब्रांड के टैबलेट ऑलरेडी इंडिया में मौजूद है। एंड फाइनली अब लेनोवो की तरफ से भी एक नया टैबलेट लॉन्च हो गया है। वैसे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आप कौन से ब्रांड का टैबलेट यूज़ करते हो। दोस्तों अगली जो न्यूज़ है वो Xiaomi की तरफ से निकल के आ रही है। पिछले कुछ टेक न्यूज़ से लगातार मैं Xiaomi 12T सीरीज के ऊपर काफ़ी कुछ अपडेट आपको दे चुका हूँ। यह ग्लोबल मार्केट में 4 अक्टूबर के आसपास लॉन्च होते हुए दिखने वाला है। साथ में ऑलरेडी कंफर्म हो गया है कि जो Xiaomi 12T Pro है उसमें 200 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा सेंसर आने वाला है। लेकिन लॉन्च से पहले दोनों फ़ोन की जो प्राइस होगी वो क्या होने वाली है ग्लोबल मार्केट में, वो भी फाइनली बाहर आ चुकी है। एंड लीक्स आ रहे हैं कि जो Xiaomi 12T है उसे तकरीबन 580 यूरो के प्राइस रेंज में लॉन्च किया जा सकता है। एंड वहीं पर जो Xiaomi 12T Pro है, यूरोपियन प्राइस इसकी तकरीबन 770 यूरो होने वाली है। एंड इंडियन रुपीज़ में कन्वर्ट करें तो तकरीबन बासठ हज़ार के प्राइस रेंज में लॉन्च किया जा सकता है। तो फिलहाल काफ़ी कुछ अपडेट ऑलरेडी बाहर आ गया है। एंड इसमें भी 120 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट आपको देखने को मिलेगा। तो ग्लोबल लॉन्चिंग तो इसकी हो रही है। एंड अब यह देखना रहेगा कि इंडियन मार्केट में यह कब तक लॉन्च होता है। एंड मुझे लगता है कि अगर Xiaomi 12T Pro Indian market में लॉन्च भी होगा तो आपको यह तकरीबन वही 50 से पचपन हज़ार के प्राइस रेंज में देखने को मिल सकता है। वैसे आप लोग इस बारे में क्या सोचते हो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। एंड जब इंडिया में लॉन्च होगा फिर बात करते हैं इस फ़ोन की। तो फाइनली दोस्तों आज का हमारा टेक न्यूज़ यहीं पर समाप्त होता है। एंड आज की जितनी भी टेक न्यूज़ थी उसमें से कौन सा टेक न्यूज़ आपको सबसे ज़्यादा पसंद आया नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। साथ में अच्छा लगे तो एक लाइक करना मत भूलना। एंड जो लोग भी नए हो जो हमारे चैनल को रेगुलर विजिट करें तो किस बात की देरी भाई, जल्दी से जल्दी चैनल पर 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट कराओ। साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लेना ताकि जैसे ही मैं वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। एंड आप देख रहे हो कि रेगुलर टेक अपडेट्स दे रहा हूँ, काफ़ी मेहनत कर रहा हूँ, लेकिन अभी भी काफ़ी लोग सपोर्ट नहीं दिखा रहे हो। तो अगर हमारे चैनल पर विजिट करते हो एंड वीडियोज अच्छा लगता है तो लाइक तो करो ही, एंड साथ में अगर अच्छा लग जाए तो सब्सक्राइब भी चैनल को कर लेना, क्योंकि 150 सब्सक्राइबर भी अभी तक नहीं हुए हैं। तो थोड़ा सा यार भाई को सपोर्ट करो, जल्दी से जल्दी 1000 सब्सक्राइबर तक पहुंचाओ। साथ में नीचे अपना फीडबैक जरूर देना कि आपको टेक न्यूज कैसी लग रही है, ये बताना मत भूलना। एंड आप लोग मुझे इंस्टाग्राम, ट्विटर और फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हो, उन सब का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ। तो भाई को सपोर्ट करते रहो एंड रेगुलर टेक न्यूज़ देखते रहो। तो फिलहाल इस टेक न्यूज़ में इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट टेक न्यूज़ में। तब तक के लिए stay safe and bye bye.